सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल निमी जी नेट पर दोस्तो आज हम नमबर सीरीज के अंदर 2012 से लेके 2019 तक जो भी कोशन आये हैं उन सभी कौम करने वाले हैं और उसमें हम देखेंगे कि किस तरह की नमबर सीरीज पैटरन यूज हुआ है क्या ट्रिक यूज हुई है और किस तरह से हम बिलकुल असानी से कोशन कर सकते हैं और इसमें इस वीडियो में आपको लेवल भी पता चल जाएगा कि UGC.NET में किस लेवल तक के कोशन आते हैं नमबर सीरीज में तो दोस्तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है क्यूंकि इसमें से काफी कोशन आगे भी आने के संभावना है त इस ग्रूप में आपको हर रोस दो वीडियो मिलेगी सुभह की जो वीडियो होगी और स्याम की जो वीडियो होगी उसमें हम आपको मौश्ट इंपोर्टेंट कोशन के बारे में बताएंगे और उनका मौक टेस्ट भी लेंगे इस ग्रूप में आपको दोस्तों दस यूनि कीजिए और अपनी स्टडी अच्छे से कीजिए लिंक वीडियो डिस्क्रेप्शन बॉक्स में दिया हुआ है चलिए दोस्तों अब हम अपना सबसे पहला कोशन करते हैं यह कोशन हमारा दिसंबर 2015 के इंदर आया है और कल जो हमने पैटरन किया था उसमें से देखते हैं में से कौन सा पैटरन लगता है देखिए यहां पे इसने दिया है कि दो पांच फिर दस फिर सतरा फिर 26 फिर 37 तो मैंने कल आपको कई पैटरन बताए थे तो सबसे पहले हमें इसमें यह देखना है कि यह बढ़ते करमे या चड़ते करमे हैं इंक्रीज हो रहा है तो यहां पे पांच के अंदर डिफरेंस है दोस्तों तीन का फिर पांच और दस के अंदर है दोस्तों पांच का फिर है साथ का और फिर है कितने का है नो का है और फिर कितने का डिफरेंस दोस्तों ग्यारा का इस तरीके से इन सबी में आप डिफरेंस देख सकते हैं और यह देखिए दो दोस्तों यह जो है इनके उन्दर भी फिर डिफरेंस दिया हए इन तीन पांच साıt नो ग्यारा तो यहां प್थींट हाइगा यानि कि यहां पैक्या एगा 13 के बात कि यह यह इन्य पूंद को करना ऊघृट जो थर्टी शेवन के अंदर 13 को एड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा दोस्तों हमारे पास आएगा 50 जो कि इस कांसर उप्सन नमबर ए दिया है तो इस तरह से हम बिलकुल असानी से कोशन कर सकते हैं तो इस तरह के कोशन हमारे आते हैं अब हम अगला कोशन देखते हैं द यह देखिए इनमें भी बढ़ते करम में है तो इस में हम देखेंगे कि किस तरह से चैनल करें देखे हैं सबसे पाहले हम इनके ंथ डिफरेंस देखने की कोसिश करते हैं कि किस म aan-के डिफरेंस है अब तीन और ग्यारा के अंदर देखिए दोस्तों यहां पर आठ का डिफरेंस है और फिर ग्यारा और तेईस के अंदर है बारा का और तेईस और उन्तालिस के अंदर है दोस्तों सोला का और 49 और 59 के अंदर है दोस्तो हमारा 20 का अंतर है तो यहां से आप देख सकते हैं कि जो अंतर आया है वो हमारा 8, 12, 16, 20 और इन के अंदर देखें दोस्तो इन के अंदर कितने का डिफेरेंस है इन के अंदर 4, 4 का डिफेरेंस है 8, 12, 16, 20 तो यहां पे जो 20 के बाद आएगा वो क को add करेंगे तो हमारे पास क्या है दोस्तो 73 हमारा answer आएगा तो इस तरह से ये question भी हमारा बिल्कुल असानी से हो जाएगा तो देख सकते हैं कि कितने असान question आ रहे हैं और ऐसी बात नहीं है कि musical question भी आते हैं यूजी सी नेट के अंदर वो भी हम देखने की कोशिस करेंगे अब यह देखे जून 2012 के अंदर question पर आया था और इसके अंदर देखे इसके अंदर किस तरह से question होगा इसके अंदर हम देखे तो इसमें वी जो ओर्डर है वो बढ़ते करम में हैं दो छे बारा बीस तीस इस तरह के से इनोंने question दिया हुआ है तो इसमें हम सबसे पहले इनमे difference देखने की कोशिस करते हैं दो और छे के अंदर देखते हैं कितना है दो और छे के अंदर है दोस्तो च्यार का difference है फिर छे और बारा के अंदर है दोस्तो छे का है फिर बारा और बीस के अंदर है दोस्तो आठ का है फिर बीस और तीस के तो अगला होगा उसको नोए सब्यूरोगा उसका अध्र को सब नहीं वहां ना पर ऑफ सबसे पहले सब्सक्राइब 2 और 6 के अंदर 4 का 6 और 12 के अंदर 6 का है 12 और 20 के अंदर 8 का है 20 और 30 के अंदर 10 का है 30 और 42 के अंदर 12 का है तो इस तरह से आप डिफरेंस देख सकते हैं 4 6 8 10 12 14 16 का है और तो इस तरह से जो 16 को हम 56 में एड करेंगे तो हमारा आएगा 72 तो यहां पे जो 72 इसका अंसर है C answer इसका दिया हुआ है तो दोस्तों आप बिल्कुल असानी से question कर शकते हैं और आगे question देखते हैं दोस्तों आगे हमारा question आया है December 2012 के अंदर अब इसमें हम करने की कोशिस करते हैं और देखते हैं ये question कैसे आएगा दोस्तों सबसे पहले हम इसमें difference देखने की कोशिस करते हैं कितना difference है जो हम basically करते हैं देखे 0 और 6 के अंदर है दोस्तों 6 का हमारे पास difference है यहाँ पर हम लिखे लेते हैं 6 का 6 और 24 के अंदर जो difference है दोस्तों वो है हमारा 18 का 24 और 60 के अंदर है दोस्तों वो है हमारा 36 का और फिर 60 और 120 के अंदर है दोस्तों 60 का अंतर है तो यहां से हमारा कुछ सही से पैटरन नहीं बन रहा हमें समझ में नहीं आ रहा कि क्या आगे पलस होना चाहिए क्या माइनस होना चाहिए यहां पी जो है वो सही से पैटरन नहीं तो अब हम एक चीज देखते हैं दोस्तों जब झाल मैने आपको एक चीज बताया थे कि मोइ एक क्यूब देखना ह razem कोशेल देखना है तो वह starting बीस अब देखिए इसके अंदर हम जब क्यूब करते तो ये देखिए ये किसके क्यूब के एक्वल टू है दो का क्यूब करते तो आठ हता है दोस्तो दो का दो की पावर थरी करते है जब आठ आगया और जब इसको ये किसकी पावर के एक्वल है दोस्तो आप सोच के देखि यह जब हम तीम की पाउर करते तो 27 तू यह कही ना कहीं 27 के करीब है उसके एक्वल नी है लेकिन करीब है फिर बात आती है हमारे पासाथ अब बेख़े किसके क्यूब के इक्वलटो है ये देखे जब हम 4 का क्यूब करते तो 4 चोके 16, 16 चोके 64 तो कहीं न कहीं ये क्यूब के पास में जा रहा है तो उन में हम देखते कि क्या हो सकता है ये देखे हमने 0 का क्यूब किया और इस में से मानलो 0 ही हमने घटा दिया तो ये आगया हमारे पास 0 फिर यहां पे 6 है तो 6 का हम करेंगे जैसे कि 2 का क्यूब किया हमने 8 आ गया 8 में से हमने कितना घटा दिया दोस्तो हमने घटा दिया 2 तो यह कितना आ गया 6 आ गया इसी तरीके से आगे है हमारे पास 24 24 है तो 3 का हम क्यूब करेंगे 3 का क्यूब कितना आगा दोस्तो 27 हा गया 27 में से हमने कितना माइनस कर दिया 3 तो यहां पर कितना जाएगा 24 हा जाएगा ठीक है इसी तरीके से 60 है तो 60 का हम यहां पर कर लेते है 4 4 का क्यूब हमारे पास 64 होता है जिसको cube नहीं पता है, foster cube का मतलव यह होता है, जैसे 4 का cube 4 गुना 4 गुना 4 यानि कि 3 बार गुना करना किसी भी चीज़ को, ना 4 का cube होता है, दोस्तो 64, 64 में से हम ने 4 माइनस किया तो यहां पे आगे हमारे पास 60 आगे हमारे पास इसी तरीके से जो यह 120 है 120 में दोस्तों हम क्या करेंगे 5 का क्यूब करेंगे 125 में जब हम 5 माइनस करेंगे तो हमारे पास 120 आजाएगा तो अगली जो है दोस्तों यह question मारक है यहाँ पे क्या आएगा तो यहाँ पे सीधी सी बात है हमें 6 का cube करना है 6 का cube और minus कितना करना है 6 minus करना है तो 6 का cube कितना होता है दोस्तो वो होता है साइद हमारा 216 हाँ 216 होता है 216 के अंदर जब हम 6 minus करेंगे तो हमारा जो आनसर दोस्तों वो क्या आएगा वो हमारा दोस्तों दस आनसर आ जाएगा तो दोस्तों इस तरह से थोड़े दिफिकल्ट कोश्चन भी हमारे पास आ सकते हैं बस उसको थोड़ा सा समझने की कोशिस करने हैं हाँ थोड़ा सा टाइम भी ज्यादा लग सकता है लेकिन जब आप प्रैक्टिस करोगे इस तरह के कोश्चन की तो आपको आने लग जाएंगे जल्दी जल्दी आप करने लग जाएंगे कोश्चन और अगर किसी दोस्त को यह कोश्चन समझ में नहीं आ रहा है तो प्लीज आप हमें वर्ट्साप पे मैसेज कर सकते हैं अब हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी-पूरी कोशिस करेंगे और अगर यह कोश्चन समझ में आया तो आप एक 40 का 120 है फिर 60 है फिर 180 है फिर 90 है अब देखी इसके इंदर मैंने बताया था आपको की सबसे पहले हमें देखना कि सिक्वेंस सही है या गलत है अब इसमें देखिए सबसे पहले बढ़ गया 40 120 हो गया फिर माइनस हो गया फिर प्लस हो गया फिर माइनस हो गया पलस माइनस प अगर आप ध्यान से देखोगे तो शुरू में आपको क्लिव मिल रहा है अब देखे चालिस गुना तेन कितना होता है एक सो बीस होता है यानि कि चारती वारा एक सो बीस और फिर देखे छेटी अठारा यानि कि साथ तिया एक सो ऐसी हो गया तो नो देखी यहांपे कैए जो 120 है दोस्तो वो 40 देखें यहां पर मैं दिखा देता हूँ 40 गुना में 3 कर दिया हमने फिर 60 गुना में 3 कर दिया हमने अब देखें दोस्तो 40 गुना में 3 कर दिया हमने कितना आ गया 120 आ गया फिर 60 गुना में 3 कर दिया 180 आ गया तो फिर आगे क्या होगा दोस्तो 90 गुना में 3 होगा हमारे पास तो 9 या 27 यानि कि 270 हमारे पास अंसर आ जाएगा यहाँ पर आप देखो 40 को 3 से गुना किया है 60 को हमने 3 से गुना किया है और फिर 90 को हम 3 से गुना करेंगे तो इस तरीके से मैंने complex भी एक series बताई थी उसके अंदर वई उल्जा पुल्जा हो सकता है तो इस तरह से इन question को कर सकते हैं आप थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है हर बार plus ही नहीं होगा उनके अंदर minus भी हो सकता है और plus भी हो सकता है और बार बार कह रहा हूं जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा अच्छे से question आपको आएगा और अब हम देखते दोस्तों अगला question ये हमारा June 2014 के अंदर question आया था इसके अंदर चार, पांच, आठ, तेरा, चोध, सत्रा, बाईस दिया है दोस्तों देखें, difference हम देखते हैं चार और पांच के अंदर दोस्तों एक का, पांच और आठ के अंदर दोस्तों तीन का फिर है आठ और तेरा के अंदर दोस्तों पांच का और फिर है दोस्तों हमारे पास एक का, फिर है तीन का और फिर है 17 और 22 के अंदर है दोस्तो हमारा 5 का तो ये हमने difference देखा है दोस्तो आप copy में लिख लेना चाहिए ये question copy में करके देखोगे जिदा अच्छे से समझ में आएगा अब देखें इनके अंदर हमने 1, 3, 5, 1, 3, 5 ये series हमारी चल रही है तो आगे जो series होगी दोस्तो वो भी क्या होगी हमें 22 के अंदर देखें 22 के अंदर पहले क्या करना पड़ेगा पहले हमें 1 एड़ करना पड़ेगा यानि कि कितना आगया हमारे पास 23 आगया 23 के अंदर दोस्तों अब हमें क्या करना पड़ेगा 3 एड़ करना पड़ेगा कितना आगया 26 आगया 26 के अंदर हमें क्या एड़ करना पड़ेगा दोस्तों 5 एड़ करना पड़ेगा तो हमारे पास कितना आगया 31 आगया ठीक है उसके बाद भी हमें वही सीरीज अपनानी है यानि कि देखे मैं बता रहा हूँ आपको 31 के बाद क्या करना एकतिस जमा में एक करना है तो कितना गया हमारे पास 32 जमा में हमें क्या करना है तीन करना है तो यह कितना गया 35 जमा में कितना करना है पांच करना है तो कितना गया 40 सब्सक्राइब जो हमने question किया है तो इसका right is one answer है दोस्तों वो हमारा होगा 33 इसका answer होगा तो इस तरह से बिलकुल असानी से आप कर सकते हैं वस थोड़ा सा ध्यान देने की आव सकता है अब हम अगला question देखते हैं ये December 2014 के अंदर आया था दोस्तों इसके अंदर इन्होंने कहा है कि अगला पद कौन सा होगा अब देखे दो साथ अठाइस चोंसट और 126 दोस्तों ये तो बिलकुल आँखों के सामने ही है हमारा देखिए अब चलिए इसको मैं थोड़ा यहां पर लिख देता हूं इसके इंदर देखिए थोड़ा सा ध्यान देने के आवसिता है 363 मतलब 64 के करीब है 126 है 125 के करीब है 28 है 27 के करीब है 7 है वो 8 के करीब है यहां से क्या कुछ वाए है समझ में आपको क्यूब चल रहा है दोस्तों क्यूब क्यूब की बात हुื müsst यहां पर देखिए अगर हम यहां पे एक का क्यूब कर देते हैं और एक के क्यूब में एक ही एड़ कर दे तो हमारे पास दो आ जाएगा अब देखिए साथ है तो दो का क्यूब हमने कर दिया दो का क्यूब होता है हमारे पास आठ होता है आठ में से हम माइनस एक कर देंगे तो कितना आजाएगा साथ हमारे पास आजाएगा इसी तरीके से 28 है 28 का क्या होगा दोस्तो तीन का क्यूब हम कर देते हैं तीन की पावर तीन कर देते हैं और प्लस में एक कर देते हैं तो कितना आजाएगा हमारे पास 28 आजाएगा क्यूंकि तीन का क्यूब होता है 27 तीन त्या नो नो त्या 27 जमा में एक यहां पर देखें दोस्तों यहां पर हमारा क्यूब हो रहा है एक का क्यूब दो का क्यूब तीन का क्यूब और फिर देखें यह च्यार का क्यूब च्यार का क्यूब कितना होता है 64 होता है 64 में से हमने 1-1,2,3 का हमारे पास क्यूब होता हूब जा रहा है यहां से क्योब होता हूब जा रहा है यहां तो नेक्स्ट जो सीरीज आई वो क्या होगा दोस्तों हमें छे का क्यूब करना है और अब बताइए छे का क्यूब करने की बाद हमें इसमें प्लस करना है माइनस करना है यहां पर प्लस होगा तो अगला क्या होगा माइनस होगा तो माइनस करने पर हमारे पास क्या आएगा छ इसकानसर दिया हुआ है तो दोस्तों इस तरह से आप कोशन कर सकते हैं और चलिए अब हम अगला कोशन देखते हैं यह हमरा जून 2015 के अंदर कोशन आया है इसके अंदर इन्होंने आद श दीए दो पांच नो उन्निस अंटिस अब इसमें हम करने की कोशिश करते हैं इसमें क्या हो सकता है यह देखें दो पांच दो इन्नस और 37 से सकते हैं अब देखें इनách अपनों यह कितना है इन दोनों के अंदर क्या है इन दोनों के अंदर क्या है यह देखिए दो दुनी च्यार जमा में एक कितना हो गया पांच हो गया द्यारन से देखिए दोस्तों दो दुनी च्यार जमा में एक कितना हो गया ठीक है यह हो गया अब नो कैसे हो सकता है पांच दुनी दस 10 में से 1 माइनस कर दिया, कितना हो गया? 9 हो गया, ठीक है, फिर हमारे पास 9 हो गया, 9 दुनी 18 जमा में 1, 19 हो गया, तो यहां से बिल्कुल हमारे पास साफ साफ नजर आ रहा है, चलिए मैं आपको थोड़ा करके दिखा देता हूँ, देखे, 2 गुना में 2 जमा में 1, जमा, इक 9 गुना में 2 पलस में 1, कितना हो गया हमारे पास? 19 हो गया, यह करके देखे, 2 दुनी 4 और एक 5, 5 दुनी 10, 10 में से एक गया, 9, 9 दुनी 18 जमा में 1, 19 हो गया, इसी तरीके से 37 कैसे आए गया? 19 गुना में 2, 19 दुनी 38 माइनस में 1, कितना हो गया? 37 हो गया, तो अब देखिए अगला क्याएगा 37 गुना में 2 और पलस में 1 तो कितना आएगा यह आप देखे यह हमारा आएगा 75 37 गुना में 2 होता है 74 पलस में 1 75 इसका अंसर आजाया तो दोस्तो इस तरह से आप बिल्कुल असानी से कोशन कर सकते हैं और आप करके देखना दोस्तों यह जितने वी कॉशन करवाए हैं मैंने आप सभी यह कोपी में लिखना इनकी स्टेटबैंट और करके देखना और सुलिशन मैंने आपको साथ की साथ दिये हुए हैं आप चेक करना और फिर वी आपको किसी भी तरही कोई दिक्कत आती है तो इसमें देखते हैं कि इसमें हमारा क्या हो सकता है? अब देखेें, एक, पांच, तेरा, पच्चिस और फिर है एक तालीस, अब देखें, इनके अंदर सबसे पहले इनमें देखते एक और पांच के अंदर कितना डिफरेंश है दोस्तों चार का है पांच और तेरा के अंदर है दोस्तों आठ का है तेरा और पच्छिस के अंदर कितना है दोस्तों बारा का है पच्छिस और एक तालिस के अंदर है दोस्तों सोला का अंतर है तो अगला क्या आएगा दोस्तों यहां पे हमारा बीस आएगा, सोला के बाद क्या आता है, बीस, बीस को जब हम एक तालिस के अंदर एड़ करेंगे, तो कितना आजाए है हमारे पास, सिक्स्टी वन आजाएगा, और यह कोशन हमने पहले भी किया था दोस्तों, तो दोस्तों, इस तरह से आप बिल्कुल असान इसे कोशन कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बस थोड़ी सी प्रैक्टिस करने की आवश्रता है, अब देकिएं दोस्तों, यह हमारा जनवरी 2017 के अंदर कोशन आया था, इसमें देखते हैं कि क्या होगा और ये कॉश्चन भी दोस्तों हमने पहले किया है अभी किया है वह ये कि बार वार रिपीट होते है बेपर में इसक Prof. यूजियन आट के अधर बहुत कॉश्चन नीपीट होते है लेकिन आप छो लोग है वो ध्यान नहीं देते हैं देखिए इसके अंदर एक चार सताइस फिर है सोला और फिर है डैस दे दिया और फिर है च्छतिस ये तो दोस्तों बिलकुल असान है कैसे असान है देखिए इसके अंदर मैं बताओं आपको जैसे एक है एक का तो चाहिए आप क्यूब कर लो स्केर कर लो जो कुछी भी कर लो वो तो एक ही रहेगा अब देखिए च्यार है च्यार किस की कुल्ट हो सकता है दो की पावर दो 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 नी च्यार सताइस क्या हो सकता है दोस्तो तीन की पावर तीन चार क्या हो सकता है दो की पावर दो और सोला क्या हो सकता है दोस्तों चार की पावर दो अब देखी थोड़ा जिन दोस्तों को मैथ थोड़ा कम आता वो थोड़ा ध्यान दीजिए यहाँ पर जैसे एक की पावर हमने तीन ही कर लिया एक की पावर तीन करेंगे तो एक ही आएगा दो की पावर हमने दो की दो दुनी चार तीन की पावर तीन की तीन तीन नो नो तीन 27 फिर चार की पावर दो की चार चो के 16 तो यहां पे क्या आएगा दोस्तो यह जो डैस दिया हुआ है इस तरह का यहां पे इस पे क्या आएगा यहाँ पे हम क्या करेंगे पांच के पावर दो करेंगे या तीन करेंगे पहले यह बताइए हम यहाँ पे पावर तीन करेंगे क्योंकि यहाँ पे देखे पहले पावर तीन है फिर दो है फिर तीन है फिर दो है तो अब क्याएगा तीन पावर आएगी तो पांच की पावर ज देखते हैं दोस्तों यह कौशन हमारे पास जुलाई 2018 के अंदर आया था इसके अंदर देखते हैं ये देखिए इन्होंने कहा है माईनस वन फिर फाइव पांच फिर है 15 और फिर है 29 अब देखिए इसके अदर सबसे पहले हम डेफरेंस देखने की कोशिश करते हैं अब यह दोस्तों सबसे पहले आप इनके अंदर कितना डिफरेंस है इसके अंदर कई दोस्त कहेंगे कि पांच का डिफरेंस है कई छे कहेंगे तो रियल में इसके अंदर जो डिफरेंस है दोस्तों वो छे का डिफरेंस है क्योंकि इसके अंदर जीरो हम काउंट करेंगे जीरो एक दो, तीन, चार, पांच, यानि कि 6 का डिफरेंस हो गया, फिर 5 और 15 के अंदर दोस्तों, 10 का डिफरेंस है, फिर 15 और 39 के अंदर दोस्तों हमारे पास 14 का डिफरेंस है, तो अब देखें, इनके अंदर कितने कितने का डिफरेंस है, नीचे देखें दोस्तों, 4-4 का डिफरेंस 6 जमा में 4 10 10 जमा में 4 14 14 जमा में 4 कितना होगा दोस्तो 18 जब हम 29 के अंदर करेंगे तो हमारा कितना आएगा दोस्तो वो आएगा हमारे पास 47 आएगा तो दोस्तों आप देख सकते कि कितने कुसन आ रहे हैं हberry हम नहीं कर पाते तो थोड़ा आपको practice करने की आवशकता है और यह देखे जुलाई 2018 में question आया है और अब हम अगला question करने की कोशिश करते हैं अब अगला question आता है दोस्तों हमारे पास December 2018 का question अब देखे है इसके इंदे 51949 बिल्कुल असान है थोड़ा सा भास डिफिकल्ट हो सकता है थोड़ा सा ध्यान देने कि आव सकता है चलो हम आपको हिंट बता दिता हुं इसका हिंट क्या होगा देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है पांच और 19 के अंदर फिर 19 और 49 के अंदर इन सभी के अंदर आप रिस्पेरन्स आगए 10 14 25 इस तरीके से डिफेरेंस आने के बाद में पिर नीचे जो एकबडरन छय पर भीडिफेरेंस यहां पर जो भी तो सिरिज आए उसके इंदर एड कर ना करना है ठीक है आप मेरी बात समझे मैं क्या कह रहा हूं चलो मैं एक बार फिर से समझा दिता हूं ताकि आपको प्रोग्लम ना हो सबसे पहले इनके अंदर डिफरेंस देखना दोस्तों 5 और 19 के बीच में 19 और 19 के बीच में 101 के बीच में इन सभी के बीच में आप डिफरेंस देखना और वो जो डिफरेंस आए फिर उनके अंदर डिफरेंस देखना क्या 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 डिफरेंस हो ठीक है और वो जो डिफरेंस आए वो कॉमन डिफरेंस कितना है वो डिजिट फिर उसके अंदर एड करन ठीक है इस तरीके से आप करके देखना यह आज है बिलकुल असान है अगर फिर भी किसी भी दोस्त को यह कोशन नहीं आता है तो आप हमें वर्टसप पे कॉंटेक्ट करना हम आपको अंसर देने की पूरी-पूरी कोशिस करेंगे और वैसे इसका अंसर यहां पे दिया हुआ ह दोस्तों यहां पे देखिए बी इसका आंसर है। चाष्जों उन्侌निंचास इसका अंसर आएगा लेकिन आप अपने आप करके देखना कि क्या इसका आंसर चाष्जों उन्हाESर या नहीं आता है ठीक है और आगे दोस्तों आगे हमारे पास डिसंबर 2018 अठारा का ही कोशन पेपर है यह तो इसके अंदर देखिए यह भी असान है ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है देखिए इसके अंदर क्या है जीरो वन नो च्छतिस और सो अब देखिए दोस्तों यह तो बिलकुल असान है दोस्तों बिलकुल असान है यह तो साफ साफ सब्दों में दिख रहा है देखे नो है नो किस योज़र होती है दोस्तों तीन तिया नौ Johnson 36 cents typically 30 Corn Thomson 20 यहां पे यहां पे एक यहां तो एक की पावर एक 0 है जीरो की पावर 2 कर दो यहां पे एक पावर अब देखें Jaaro 6 10. यहां पे सुभी की पाउर हो रही हैं. 3 की पाउर 2, 3 ते 9, 6 की पाउर 6. 6 हो गया. अब यहां पे देखें. यहां पे 1 का डिफिरेंस, यहां पे 2 का, यहां पे 3 का, यहां पे 4 का, तो आगे क्या आएगा? दस के जब हम 5 एड करेंगे तो 15 आढ़ेगा. और 15 की पावर 2 कितना होगा दोस्तों वो हमारे पास होगा 225 यानि किसका अंसर क्या होगा अपसर नमबर 4 225 इसका अंसर आ जाएगा तो दोस्तों इस तरह से आप बिलकुल असानी से ये कोशन कर सकते हैं और अगर आपको जियारफ लेना तो आप ये सभी के सभी कोशन आप कोशन के साथ अपर दोभाड़ करके देखिए यह स्वाल है कोपी में लिखे कोपी में कर करके देखिए और कोई सवाल नहीं आता है तो आप या पर एक्स्प्लेंज़ siern के साथ समझाया हुआ है आप दोबारा वम देखे आपको समझ में आ जाएगा तो दोस्तों आज क्लिए बस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगे तो इ loneliness को लाइक किजिए सेर किंजिए किजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और घंटी का वटन जरूर दबाईए ताकि आप हमारे आने वाली वीडियोज को सानी से देख सके थैंक्यू दोस्तों